Hello friends, welcome to our channel ThePrishitaShow. तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि दिवाली बस आने ही वाली है और दिवाली का हम सबको पूरे साल से वेट रहता है, क्योंकि बहुत सारी स्वीट्स होती है ऐसे टाइम पे, बहुत सारे नए कपड़े हम लोग ख़रीदते हैं, बहुत सारे क्रैकर्स बच्चों के लिए हम लेके आते हैं। तो दिवाली जब भी आती है, जैसे हमारा टाइम था, जैसे हम छोटे थे तो हम लोग बहुत एक्साइटेड हुआ करते थे, तो ऐसे ही अब हमारे बेबीज़ का टाइम है, वो लोग बहुत एक्साइटेड होते हैं दिवाली के टाइम पे। तो क्रैकर्स सबसे ज़्यादा बच्चों को पसंद होते हैं ऐसे टाइम पे। बच्चों को बहुत वेट रहता है कि दिवाली आएगी तो बस हम पटाखे जो है जलाएंगे। तो आपको क्या-क्या सेफ्टी प्रिकॉशंस रखने हैं, क्या-क्या सेफ्टी आपको बरतनी है, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है दिवाली के टाइम पे, स्पेशली अपने बच्चों के लिए, तो यही है हमारी वीडियो का आज का टॉपिक। और शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा। तो दिवाली जब होती है तो आ, हम लोग नए कपड़े पहन लेते हैं, हम लोग बहुत सारी डिशेस घर में बनाते हैं, बहुत सारे स्वीट्स बनाते हैं और बहुत सारे पटाखे हम लोग बच्चों के लिए ज़रूर लाते हैं, क्योंकि आ, हम कितना ही इको फ्रेंडली और एटमॉस्फेयर के हिसाब से चलने की कोशिश करें, बट बच्चों के अकॉर्डिंग दिवाली का मतलब यही है कि उनको क्रैकर्स जलाने हैं। तो क्रैकर्स जलाते टाइम थोड़ा सा हमें ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दिवाली जब होती है तो जस्ट नेक्स्ट डे हम बहुत सारे इंसिडेंट सुनते हैं कि आ, किसी को इंजरी हो गई, आ, कोई जल गया या आ, किसी को ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो गया। तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपना और अपने बच्चों का ध्यान करके चलें। तो क्या-क्या चीज़ें हमें करनी है, सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है, जो आपको क्रैकर्स लेने हैं, जो आपको पटाखे परचेज़ करने हैं, कोशिश कीजिए कि वो आप किसी ऑथोराइज शॉप से ही लें। कोशिश कीजिए कि गवर्नमेंट लाइसेंस शॉप से आप लें। अगर वहाँ से आप क्रैकर्स लेते हैं तो उसकी क्वालिटी अच्छी होती है, क्वालिटी मेंटेन्ड होती है। तो आप उस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि ऐसे कहीं से भी आप पटाखे ना ले लें। कोशिश करें कि जहाँ से भी ले रहे हैं वो ऑथोराइज्ड हो या गवर्नमेंट लाइसेंस शॉप हो, वहीं से आप लें। फिर जब आप क्रैकर्स घर में ले आए हैं तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें, क्योंकि डेफिनेटली आप दिवाली से कुछ दिन पहले ही क्रैकर्स लेके आओगे, तो जब उसको आप रख रहे हो तो उसको एक स्टोरेज बॉक्स के अंदर आप रखो। आप ऐसे ही उसको पैकेट में नहीं रख दें, क्योंकि बच्चों के हाथ में वो आ सकते हैं। तो थोड़ा सा आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि एक बॉक्स के अंदर आप उसको रखें। आग से थोड़ा सा दूर होना चाहिए, जहाँ पे सोर्स ऑफ फायर है आपका, जैसे किचन हो गया या ऐसा कुछ जहाँ पे भी आपके घर में आग जलती है या आग का कोई सोर्स है, तो वहाँ से थोड़ा सा आप उसको दूर रखें, क्योंकि उसमें आग लगने का डर बहुत ज़्यादा रहता है। तो उसे बहुत ज़्यादा डिस्टेंस मेंटेन करके आपको रखना है। बच्चों से आपको बहुत दूर रखना है, बच्चों की पहुंच से आपको बहुत दूर रखना है, क्योंकि बच्चों के हाथ में अगर वो आ जाते हैं तो बहुत छोटा बच्चा है तो उसको खा भी सकता है, थोड़े से बड़े बच्चे हैं तो बच्चे थोड़े से शरारती होते हैं, बच्चा खुद ही जलाने के लिए उसको जा सकता है। तो आप कोशिश करें कि बच्चों की पहुंच से वो बहुत दूर होने चाहिए। तो जब भी दिवाली के टाइम पे आपको उसको निकालना है तभी आप निकालिए, बट उसके अलावा तो आप स्टोरेज का थोड़ा सा ध्यान रखिए।
फिर जिस टाइम पे आप पटाखे जला रहे हो दिवाली के टाइम पे, तब भी आप थोड़ा सा ध्यान रखो। सबसे ज़्यादा तो बच्चों का आपको ध्यान रखना है कि फुटवेयर का आप ध्यान रखो कि बच्चे ने शूज़ प्रॉपर पहने हों, प्रॉपर बच्चे के पैर जो हैं वो कवर्ड होने चाहिए, उसका आप ध्यान रखो। बच्चों के कपड़ों का भी आपको ध्यान रखना है। आ, कोशिश करो कि ऐसे टाइम पे बच्चे को कॉटन के और थोड़े फिटेड कपड़े आप पहना के रखो। बहुत ज़्यादा लूज़ कपड़े नहीं होने चाहिए, नायलॉन के या सिल्क के कपड़े नहीं होने चाहिए, क्योंकि उनमें आग बहुत जल्दी पकड़ लेती है। तो बच्चों के फुटवेयर का, बच्चों के कपड़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। फिर जब आप पटाखों को जला रहे हो तो और बच्चों को आपको सिखानी है ये चीज़, पहले से ही आप थोड़ा सा उनको प्रिपेयर करके रखें कि पहली बात तो आप एज का थोड़ा सा ध्यान रखें कि आपका बच्चा जिस भी एज का है उसके अकॉर्डिंग ही उसको आप पटाखे दें। अगर बच्चा बहुत छोटा है तो आप बम वगैरह जलाने के लिए उसको ना दें। आप जो थोड़े बहुत पटाखे होते हैं लाइक फुलझड़ी टाइप, ऐसा कुछ बच्चे को दे सकते हैं। पटाखे डायरेक्टली उसको आप जलाने के लिए ना दें। अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है और वो ज़िद कर रहा है या उसको जलाने को मन है तो आपको बिल्कुल उसके साथ रहना है, बिल्कुल अपनी गाइडेंस के अंदर ही वो करवाना है। तो आप बच्चे को समझा के चलें कि जब भी आप पटाखे जला रहे हो तो काफ़ी डिस्टेंस आपको मेंटेन करके रखना होता है, बिल्कुल पास जाके आपको नहीं जलाना है या डायरेक्टली माचिस से या कैंडल से आपको उसको नहीं जलाना है। तो उस चीज़ का भी आप बच्चे को बहुत ज़्यादा वो बता के रखें कि पटाखे को जलाने का एक्चुअली प्रोसीजर क्या है। वैसे तो आप ध्यान रखें कि खुद ही आप पटाखों को जलाएं और बच्चे को उसको एंजॉय करने दें, बच्चे को उसको ना करने दें, वो ज़्यादा बेटर है। फिर जब पटाखे आप जला रहे हैं तो आप एक बाल्टी में थोड़ा सा पानी ले लीजिए, वो आप बिल्कुल वहीं रखिए जहाँ पटाखे जला रहे हैं। तो जैसे जैसे आप पटाखे जलाते जा रहे हैं तो आपने वो एकदम पानी में डालते जाना है, ताकि गर्म जो भी पटाखा होगा जो जल चुका है वो क्रैकर जो है वो किसी के पैर में ना लग जाए या किसी के हाथ पे ना लग जाए। तो इमीडिएटली आपने जैसे वो जला लिया है तो आप उसको इमीडिएटली पानी में डाल दें, जैसे वो ठंडा हो जाए तो किसी को हार्म होने के चांसेस उससे बहुत कम हो जाएंगे। तो इस चीज़ का भी आप थोड़ा सा ध्यान करके चलें। अपना फर्स्ट एड बॉक्स ज़रूर आप रेडी करके चलें। भगवान ना करे अगर कोई इंसिडेंट हो जाता है, आप ना सिर्फ आपके घर में, आस पड़ोस में ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो जाती है या बस पटाखा जलाते हुए कई बार हमें हल्का सा फिंगर पे मैच स्टिक लग जाती है या ऐसा कुछ हो जाता है, तो हल्का सा भी बर्न अगर आपको हो जाता है तो ऑइंटमेंट वगैरह आप उस हिसाब से अपने फर्स्ट एड बॉक्स में ज़रूर रखें उस टाइम पे। अगर आप क्रैकर जलाने की आपकी प्लानिंग है तो, तो अपना फर्स्ट एड बॉक्स भी आप ज़रूर से ज़रूर तैयार रखें। तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो क्रैकर्स पे जो भी इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं उसको ज़रूर पहले आपको पढ़ना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको पटाखे जो है वो जलाने हैं। तो उसका थोड़ा सा जो भी उस पर इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं, जो भी उस पर प्रिकॉशंस लिखे हुए हैं, उसको ज़रूर एक बार आप ध्यान से देख लें और उसके बाद ही आप पटाखे जो है जलाएं। बच्चे को ये समझा के रखें कि इसको घर में नहीं जलाते हैं या इसको रोड पे नहीं जलाते हैं, तो आप थोड़ा सा बच्चे को समझा के रखें कि किसी ओपन एरिया में ही पटाखों को जलाते हैं, ताकि बच्चा अगर खुद भी जला रहा है या उसको एक नॉलेज होनी चाहिए कि पटाखे जो है वो घर में नहीं जलाए जाते या वो रोड पे नहीं जलाए जाते, वो एक ओपन एरिया में, एक ओपन स्पेस में जलाए जाते हैं, तो वो भी आप बच्चों को थोड़ा सा बता के रखें। रॉकेट में बहुत ज़्यादा बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी रहते हैं और बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट उसमें बच्चे करते रहते हैं, तो उसका भी आप बच्चे को ज़रूर बता के रखें कि रॉकेट जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में ही जाता है। आप उसको रोड पे या खिड़की की साइड या दरवाजे की साइड फेस करके उसको ना जलाएं। तो ये चीज़ें आपको बच्चे को सिखानी ज़रूरी हैं, क्योंकि बच्चे दिवाली के टाइम पे बहुत एक्साइटेड होते हैं, उन्हें क्रैकर्स का बहुत ज़्यादा क्रेज़ होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको बच्चे को सिखानी है, अपनी ऑब्जर्वेशन में, अपने पूरे गाइडेंस में बच्चे को क्रैकर्स जलवाने हैं, तो उसका आप ध्यान रखें। तो ये तो हमने लिस्ट डिस्कस कर ली कि क्या-क्या चीज़ें आपको करनी है। अब ये डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है, क्योंकि वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है, आ, उससे बच्चे की सेफ्टी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो अब डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं करनी है। तो पहली चीज़ है कि आपको अपने एब्सेंस में बच्चे को पटाखे जलाने नहीं देना। बच्चा अगर पटाखे जला रहा है तो आपकी प्रेजेंस बहुत ज़रूरी है उस टाइम पे। वैसे तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि बच्चा अपने हाथ से पटाखे जलाए ही नहीं, बट फिर भी अगर बच्चा बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहा है, अगर उसको मन है तो आप अपनी बिल्कुल आपकी प्रेजेंस वहाँ पे होनी चाहिए। आप बिल्कुल अपने हाथ से ही करके उसको पटाखे जलवाएं ताकि बच्चे को कोई हार्म ना हो। तो उस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। कई बार हम क्या करते हैं कि हम पटाखे जला रहे होते हैं और एक जब हम जला रहे होते हैं तो दो तीन हम अपनी पॉकेट में रख लेते हैं। आपको वैसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आप वैसा करेंगे तो बच्चा भी वैसा ही करेगा, या बच्चे को हमने वैसा करने भी नहीं देना है। तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि क्रैकर्स को आपने अपनी पॉकेट में नहीं रखना है या बैग में नहीं रखना है कि वो बैग आपके साथ ही आप कैरी किए हुए हैं, उसका भी थोड़ा सा ध्यान रखें। जब आप पटाखे जला रहे हैं, जब आप क्रैकर्स जला रहे हैं तो जो स्टॉक है वो वहाँ से थोड़ा दूर होना चाहिए और आप जो पटाखे जला रहे हैं आप एक एक करके उसको जलाइए। मल्टीपल क्रैकर्स आपको एक साथ नहीं जलाने हैं, उस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखें। आपको एक बार में एक ही क्रैकर पे जाइए। बच्चे की सेफ्टी अगर आप चाहते हैं, पूरे प्रिकॉशंस के साथ अगर आप चलना चाहते हैं तो मल्टीपल क्रैकर्स आपको नहीं जलाने हैं। आप एक टाइम में एक ही पटाखे को जलाइए, जब वो ओवर हो जाता है तो आप नेक्स्ट के लिए जा सकते हैं। तो उस चीज़ का भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। क्रैकर्स के साथ कोई एक्सपेरिमेंट ना करे। हम लोग की बहुत हैबिट होती है, हम लोग बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। आई I think आपने भी अपने बचपन में कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट्स ज़रूर किए होंगे। ये हमने बच्चे को बिल्कुल नहीं करने देना। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ख़राब चीज़ है, तो आपको बच्चे को समझा के रखना है, आपको पूरे तरीके से उसको प्रिकॉशंस बता के रखना है, पूरे तरीके से उसको प्रोसीजर बता के रखना है। तो पटाखों के साथ कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं होना चाहिए। कई बार लोग बॉटल में कुछ ना कुछ भर के उसके बाद रॉकेट जला रहे होते हैं या कुछ ऐसा कुछ भी एक्सपेरिमेंट, वो आपको भी नहीं करना है, आपको बच्चे को करने भी नहीं देना है, क्योंकि जब आप करते हो तो बच्चा आपसे ही सीखता है। तो उस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि आपको वो नहीं करने देना बच्चे को।
कई बार कुछ केसेस में देखा गया है कि लोग हाथ में पटाखे को लेके फिर जलाते हैं। ऐसा नहीं करना है, बच्चे को नहीं करने देना है, बच्चे को ये नहीं सीखने देना है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ख़राब चीज़ है। पटाखे कई बार हाथ में ही फट जाते हैं। कई बार अगर आप बिल्कुल इमीडिएट सेकंड पे उसको नहीं छोड़ते हैं तो बहुत ज़्यादा हार्म कर सकता है। तो हाथ में पटाखे आपको नहीं जलाने, बच्चे को नहीं जलाने देने हैं, उस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखो। कई बार हम क्या करते हैं कि हमने क्रैकर्स को जलाया और वो जलते जलते बुझ जाता है और उसमें ब्लास्ट जो है वो नहीं होता है, तो हम उसको देखने के लिए चले जाते हैं कि वो हुआ है या नहीं हुआ। ये जितने भी टिप्स मैं आपको बता रही हूँ ये सब आप बच्चे को पहले से ही बता के रखें दिवाली के टाइम से, ताकि बच्चे के माइंड में कुछ चीज़ें रहें और बच्चा खुद ही अपनी सेफ्टी देख सके। तो अगर आपने पटाखा जलाया है और वो जला दिया आपने और उसमें ब्लास्ट नहीं हुआ है तो उसका भी थोड़ा सा ध्यान आपको रखना है कि आपको जाके देखना नहीं है कि वो जला है या नहीं जला या क्यों नहीं जला है। तो अगर वो नहीं जला है उसको वैसे के वैसे छोड़ दें और फिर आप नए क्रैकर के लिए जा सकते हैं। आपको उसमें जाके देखना नहीं है कि उसमें क्या प्रॉब्लम है या क्या नहीं है, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। लूज़ कपड़े, फ्लेयर्स वाले कपड़े, नायलॉन कपड़े, सिल्क कपड़े, ये बच्चे को क्रैकर्स के टाइम पे नहीं पहनने देने। जिस टाइम पे आप दिवाली सेलिब्रेशन घर पे कर रहे हो, आप पूजा कर रहे हो, ऐसे में आप बच्चे को किसी भी तरीके के कपड़े पहना सकते हो। लेकिन स्पेशली जिस टाइम पे बच्चा क्रैकर्स के लिए जा रहा है, बच्चा पटाखे जलाने के लिए जला जा रहा है, तो आप उसको कॉटन के थोड़े से फिटेड कपड़े, पूरे शूज़ ये सब पहना के उसके बाद ही क्रैकर्स जलाने के लिए जाने दें। बच्चे ने अगर सिल्क का या नायलॉन का या लूज़ या फ्लेयर वाला ऐसा कोई कपड़ा पहना हुआ है तो जैसे सपोज़ लड़कियाँ लहंगा चुन्नी पहनती हैं तो वो नहीं पहनने देना, या धोती कुर्ता लड़कों ने, बॉयज़ ने, बेबी बॉयज़ ने पहना होता है तो वो नहीं पहनने देना। तो कपड़ों का और शूज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर क्रैकर्स के लिए बच्चा जा रहा है तो आपको इमीडिएटली कपड़े बच्चे के चेंज करने हैं, तो उस चीज़ का भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। आपको बच्चे को ये समझा के रखना है कि उसको लाइटर से या मैच स्टिक से, मतलब माचिस से पटाखे को नहीं जलाना है, डायरेक्टली हाथ से नहीं जलाना है। वो आप बच्चे को बता के रखें कि माचिस का और लाइटर का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है डायरेक्टली पटाखे को जलाते टाइम। ऐसी जगह पे भी पटाखे नहीं जलाने हैं, सपोज़ कर्टन के पास हो गया या ऐसी कोई आइटम जो आसपास में जो वो जल सकती है पटाखों की वजह से, उसका भी आपको ध्यान रखना है। अपने व्हीकल्स का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, या तो आप उसको गैराज वगैरह में और पार्क कर दें, या ध्यान रखें कि जहाँ पे भी क्रैकर्स को आप जला रहे हैं वहाँ पे आपका व्हीकल नहीं होना चाहिए, उसमें भी बहुत ज़्यादा हार्म हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। दिवाली के टाइम पे आप हैप्पी रहें, आप सेफ़ दिवाली मनाएं, आपके बच्चों की, आपकी सबकी दिवाली I wish बहुत अच्छी जाए, सेफ़ जाए। बट उसके लिए ज़रूरी है कि आप प्रिकॉशंस लेके चलें, अपने बच्चे को ये सारी चीज़ें समझा के चलें पहले से ही। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लगा है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा। और I wish आप सबकी दिवाली बहुत अच्छी रहे, हैप्पी रहे, सेफ रहे। Thank you so much.